जब पहले शेशन शुरू हुआ मैंने प्रोटेस्टि किया वहां पर ने कहा विदावुट मैं कांजेंट विदावुट मैं एप्रोवर कमिशनर साब से जवाब हासिल करना चाहा कि आपने नोटिफिकेशन एलेक्शन कैसे निकाले उस जमन में वहां पर कुछ कार्प्रेटर ने हंगामा भी किया और जब मैं यहीं पूछ रहा था कमिशनर साब से को उन्होंने चीफला अफसर को बोला कि आप घड़े होके जो यहां पर एक अलक्शन कमिशनर का एक दस्तावेज भी आया है आप उसके वजाहत कीजिए कांग कि वो उस निशस्ति में एक कॉर्प्रेटर साहीबा ऐसी थी उन्होंने एतराज यताया उस पे उसने बोला कि यह डॉकिमिंट है मैंने इस पे साइन नहीं किया है कॉर्प्रेटर ने मुदाखलत की उन्होंने मुतालबा कि इस पे अफ़ायर होना चाहिए कि बार बार हमार ये रिक्वेस्ट नदर अंदाज करके कमिशनर सहाब ने यहाँ पे फोर्स बुलाई और हमें फोर्स बिली काउंसल से बाहर किया गया पलीस ने पलीस ने पलीस ने कुछ कार्पेटू को यहाँ पे पीता भी और मुझे भी पीता आप देख सकते हैं कि यहाँ पे यह एलेक्शन नहीं हो रहा है यह यहाँ पे इसलेक्टिव मेर बनाना चाहते है जिसके हम खलाफ है देखिए आपको पता ही है जब मैंने कोई कांजर्ट नहीं दी मैंने कुछ अप्रूवल नहीं दी फिर भी एलेक्शन करवाना चाहते है अपसुस की बात है आप देखिए कॉंग्रेस के कॉर्परेटर यहां पे एतिजाज कर रहे हैं हम इंडिपेंडन्ट कॉर्परेटर हैं पुलीस आई कॉर्परेटर के कब्रे फाड़े प्रिटा यहाँ पे यहां पे यहां पे कोई एलेक्शन नहीं हो रहा है यहां पे शिलेक्टि व्मियर बनाना चाते वही के उपर हो रही है है कि और दिखिए को रहे हैं हमारा एक उन्हुनें वाहां साइंस किया था हमारे कॉर्परेटर को उसंसी कि िढ़िके एंडिपें लिए वहां पे वहा आया कोई भी ऐसी चीज नहीं बता दी गई कि कोई जिप है या है सिर्फ एक काकज पढ़ा गया कि कांग्रेस का स्प्लिट होगा वेल में चीफ विप साब ने इन्होंने शोर उठाया शोर उठाने के बाद इन्होंने पहले तहसिलदार शहर एस्बियम साब आये डिसकेशन्स चले पहली बात यह है कि जब हम आए एलेक्शन के लिए नोटिकेशन हमें पता चला कि जो एक्टिंग मेर हैं उन्होंने नहीं निकाल लिए है तो उनके बगैर एक्ट के निकालनी चाहिए कि वह नहीं निकी उसके बाद जब इन्होंने थोड़ा प्रोटेस्ट है उसके बाद मुझे हम सब को गसीट के बाहर निकाला अब हम सब को फॉसीट के बाहर निकाल के हम एपसेंट हैं अगर ऐसा कुछ करना था हमें डिरेक्टली बोलना था हम फॉर्म नहीं बरते कल जो हमारे साथ बंदा परसों तक केमपेंड कर रहा था उसको पुलीस ठाने बुलाया गया मुझे परसनली परसनल हेरिंग एसी बी में कराई गई हमें तो समझ यह आ रहा था लेकिन आज आप सब के सामने यह जाहिर हम कोई एंटी-झनल नहीं हम भी यहां पर हमने ह हम ऑनी आज़ों पर हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं और अगर हम उसको गलत करें उसके साथ गलत करेंगे या दगा देंगे तो हम अपने मख़ब को दगा देंगे हम ने सिर्फ चाहा कि leveled playground के हिसाब से आप election कीजिए आप बड़े हिसाफ सुथले तरीके से election कीजिए नोटिफिकेशन खुदी निकाली जाती गरान रहा है इस के बाद election कराए जाते हैं और उसमें हमें गसीट के बाहर निकला जाता है अगर candidates को और उनके supporters को आप गसीट स्पे बाहर निकालोगे और उसके बाद इसको एलेक्शन बोलो गे सेलेक्शन नहीं बोलो गे तो इसके सिवा में आपgelोतों को क्या बोले नहीं गॉनिव कोर्फियर का कों सी पार्टी है क्या मजबूरिया है नध कर में ł सिटा हूं कि अगर advisor وغیرہ. आज की डेट में UT है. हमने accept किया UT को. हमने तो कभी ने अपने मुल्क के खिलाब बुला. हमने तो कभी ने अपने जंडे के खिलाब बुला. अब हमारा agenda state कا नहीं रहा. हमने तो accept ये जंडा भी किया. हमारे आम कश्मीरी की आवाज HERE है. लेकिन हमें ये बताइए क्या ये 87 रिपीट करना चाहते हुआ आप वी है वो आप दोबारा करना चाहते हुआ हम तो आगे बढ़े थे हम तो काफी आगे बढ़े थे मैं इतनी अपील करना चाहता हूम क्या हम यहां पर in rotate TE हमें सिट के बाहर उसके बाद जबरदस्ती वोटिंग चालू की गए ना प्रोसीजर बताया गया ना पॉरम है तो का था पॉर्ट बादी अला वाजिया करेंगे और उसके बाद हम क्या कर सकते हैं हम लाचार हैं बेबस हैं मजबूर हैं जो करना चाहते थे यह हमने देख लिया अब हम इसके हम परोटेस्स कर सके हैं तोरा बीदा करें प्रॉट बड करें प्रॉट बादीघ को अधरब।